मुझे लो रादे रादे स्वागत आप सभी का आपके अपने सुनीता सर्मा चेनल पर कैसे हो आप सब आई होप आप सब अच्छे होंगे और अभी सुबह का जो मॉर्णिंग का काम होता है वो मेरा खतम हो चुका है और बाकी मेरी पुझा वगरा सब कुछ को चुकी है और देखो हमारे यहां पे गाज भी बांदी गई है आप लोगों के यहां ऐसे होता है की नहीं जो होती है उसको जनमष्ट impatient के अगले दिन नौमि को पूझा होती है गाज की और हमारे यहां पूझा होती है तो इनको जैस बाजी में तकते हैं जैसे कोई कड़े में लगा लेता है को कोई इस तरीके से इसको रखते दाने और चलिए आप बाकी का काम करेंगे जो भी करेंगे अप लोगों से सेर करूँगी और चलते हैं अपना ब्लोग और मैं आचुकियों किचिन में और किचिन में आज बनानी है मुझे कड़ी और कड़ी क्या हुआ कि रात को न मैंने दही जमाया है यह ताजी तो मैंने क्या किया था जब चायवाय बनाई थी न उस समय मैंने इसमें नमक डालके रख दिया था दही म थोड़ी खटी कड़ी अच्छी लगती है फीकी वाली विल्कुल अच्छी नहीं लगती तो इस वजह से बाकी इसका मैं घोल तेयार करूंगी और इसमें डाल दिया है मैंने चार पांस चम्मच के करीब बेसन और इसको ब्लैंडर से मतलब कर लूंगी मैंस कर लूंगी अच्छे तरीके से जो के हमारी फूली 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 पकोडी आती है इससे जितना अच्छे से फैट लोगे ना उतना ही अच्छी फूली फूली पकोडी आएंगी और नमक डालके और मैं इधर पकोडियां बना लूंगी तो और बहुत फूल जाती है पकोडियां इतनी कड़ी यहां मेए आप लगले आपना मसाला आपकोडी यहां तरके रख़ा है और आपना मसाला कर दो और यह मसाला मैंने ले लिया चार लाल मिडशी ली हैं कड़ी पत्ता कट कर लिया मैंने और मैथी दाना और जीरा इसमें मैं छोकती हूँ और मतलब जो वह है ना हीन हीन मेरे घर में कम खाते हैं तो मैं यूज नहीं करती क्यूंकि बाओ जी पसंद नहीं करते तो इस वजय से में हीं डालती नहीं हूं और उसके बाद में शायर दालने के बाद मैं सब भी डाल को पाकान है बहुत अच्छे से जब तक हमारा ओइल नहीं छोड़ देता ना और बाकी इसमें नमक भी डांड हो क्यों जाती है तो मैं इसी टाइम पर नमक डाल द कड़ी नहीं बना रही हूं वैसे बाकी मैं टमाटर वाली कड़ी बनाती हूं बीच-बीच में कभी सिंपल भी बना लेती हूं लेकिन इसमें कड़ी पत्य का टेस्ट ना बहुत अच्छा आता है और मेरे तो घर पे लगा हुआ है प्लोट में तो वहीं से कड़ी पत्या काकी का इतनी देर में सारा काम हो जाएगा मेरे इसमें अच्छे से उभाल भी आ चुका है और इसमें पकोडियां एड कर दूंगी और अभी इसको और बलने दूंगी यह ना बहुत काड़ी-गाडी सी होने लग जाएगी देखो इस तरीके की तो यह कड़ी बनके तयार हो कम से कम 20-25 मिनट कड़ी में लग जाते हैं उबलने में तो उतनी देर में मेरा बागी का सारा काम हो चुका है क्योंकि बहुत इसमें भी टाइम लगता है क्योंकि जितनी हम कड़ी को उबालेंगे उतना ही इसमें टेस्ट आएगा और इस पे ना उबालने का सबसे अच्छा तरीका यह है कि ऊपर से जैसे इसके पापड़ी सी जमने लग जाती है तो वह चीज हो जाती है तो बहुत अच्छी लगती है और मैंने बंद भी कर दिया अब इसको ना मैं दूसरे बरतन में पलट के रख दूंग यही काम रह गया है बस मेरा बाकी का सारा काम हो गया इतन अनल्यशन भी कडाई में बनानी पड़ती है ना बड़ी कडाई में बनाती हूं क्योंकि नेकल निकल के कडी का यह होता है निकल निकल के भागती है बाख tutti बाती है बाखर और अभी मैं फ्रीज में से ना कुछ निकाल रही थी तो मुझे यह दिखाई दिया क्योंकि कभी कभी क्या होता मुझे याद नहीं रहती चीज रखके भूल जाती हूं तो देखो मेरे पास नहीं चीज है शायद आप लोगों ने बनाई हो लेकिन मेरे लिए बिल्कुल नही नई थी इसको बोलते हैं कमरक भी भी बोलते हैं इसको और चमरक भी बोलते हैं और इसको फ्रूट इस्टार भी बोलते हैं इस सबजी को तो इसकी सबजी भी बनाई जाती है अचार भी बनाया जाता है और चटनी भी बनाई जाती है लेकिन आप लोग बताना किसी ने बना कहीं से आई होगी तो जादा थी उन्होंने तो यह देखे गई वह अब इसमें से क्या हुआ मुझे यह सब्जी बिल्कुल भी बनानी नहीं आती है क्योंकि मैंने कभी नहीं बनाई यह सब्जी और फिर मैंने क्या सोचा कल मैंने उनसे पूछा पहले तो इसका बनता क्या है बनी थी तो पुछा था था मैं तो कुछ काम कर रही थी तो यह प्रीया ने मतलब उनसे बोल दिया कि हमारे यह बनती नहीं है इस वज़ा से फिर मैंने वह घर पर आई मतलब आदर आई पूछने के लिए मुझसे तो मैंने बोला ले आजाकर और बनाकर देखेंगे और उन उन्हें बताया कि अचार भी बनता और सब्जी भी बनती है तो उनसे ज्यादा कुछ तो पूछा नहीं उसने अब अंदर आ गई और मुझे ये सब्जी बिल्कुल आती नहीं थी कोई भी आइडिया नहीं है सब्जी का क्योंकि मैंने कभी जब बनाई हो तो पता हो फिर मैंन कल मतलब सामी मुझे इस चीज की बहुत रहती है अगर मैं कोई नई चीज है तो मैं उसको जरूर ट्राइ करती हूं और अपना दिमाग लगा कि तो इसका क्या हुआ कल मेरी भावी से भी फोन पर बात हो रही थी शाम को और मैंना सब्जी को भी बनाती जा रही तो भावी स करण चेज कर बात के लेक्ट है व्हाइज से ढल सकते हैं अच्छी लगेगी चार-पांच बना ती शायद मैंने पांच के करेब लीं ये काटी और इतनी ये बचा ली मैंने मैंने सोचा मैंने के पहले मैं देखती हूं खा कर अगर मुझे अच्छी लगेगी तो मैं आप ल अगर आप लोग बोलना मैं गोमेंट करके अगर आप चाहोगे तो मैं यह सब्जी में शेयर करूंगी क्योंकि मैंने अभी भी इफ़िमित ली अठतों सीगे बनात्या अची लग रही जो उधो सकते हैं क्योंकि बिल्खुल ऐसा बनाया मैंने सुख्था जो अच्छी लग रही है ऐसे थोड़ा थोड़ा में ले सकते हूं तो चीज की कमी पूरी हो जाती है तो बहुत सारी चीज़ें की बताएं वह पर तो और आप अगर बच्छना आते हो यह कभी बनाई है आप लोगोंने तो मुझे जरूर बताना तो अभी बैक केमरे से दिखाते हूं कि कैसी बनी यह यह देखिए इसको इसलिए फूट स्टार बोलते हैं क्यूंकि इसकी सेव जो है वह फिरूट स्टार में कट हो जाती है देखो इस तरीके भी इस तरीके का बनता है और यह अचार के तूर पर गला हुआ है बिलकुत जैसे चम्मसे कट करेंगे मैंने छुटे बड़तन में कर लिया इस वज़े से थोड़ा लग रहा है नहीं तो बहुत अच्छा लग रहा है इसमें जो ओयल होगा ना थोड़ा सा वह भी नीचे हो गया ह है और बहुत मसाला मसाला सा बहुत अच्छा लग रहा है मुझे है तो और बाकि आप लोग बताना अगर आपको इसकी रहसी पी चाहिए तो मैं जरूर सेयर करूंगी क्योंकि अभी मैंने बनाई नहीं है यह मैंने उठा के रखी हुई है यह इस तरीके की होती है और इतनी मैंने बना ली थी है तो इससे कम मैंने बना ली थी और यह नहीं बनाई है मैंने तो इसको मैं भी डब्बे में भरके रखूंगी इसको फ्रीज में रख दूंगी डब्बे में तो थोड़ा-थोड़ा करने के बाद मैं अब आती है रोटियां सेकने की बारी तो वह भी सेक लूंगी मैं और यह देखिए मैंने जो उसमें तड़का तो लगाया है मिर्च का लेकिन यह तड़का हमारे हां जरूर बनता है जैसे कि कड़ी हो दाल हो यह बना के रख लेते हैं यह कटोरी मैंने बनाई हुई है एक तो यह वाला तड़का आप डाल के देखोगे न उपर स हैं और जो मैंने अभी सबजीब दिखाई थी ना आपको वह भी है साथ में और खाना बन चुका है मेरा सारा काम भी खतम हो गया परतन वगेरा सब कुछ कर दिये मैंने अब मैं रह गही हूं खाना खाने के लिए तो अब मैं लगाऊंगी अपनी प्लेट और मैं भी खाना खाली तो फैर के बाद मैं अब रात को मिल रही हूं आप से क्योंकि मैंने वीडियो का एंड ही नहीं किया था और कभी-कभी ना मन बहुत ज़्यादा उदास हो जाता है क्योंकि जब हम अपने व्यूज देखते हैं तो इतना मन उदास हो जाता है कि शायद आप लोगों को वीडियो पसंद नहीं आ रही है तो बहुत कम व्यूज आ रहे हैं कभी-कभी ऐसा लगता है नहीं कि इसको वीडियो को क्यों हम मैनत कर रहे हैं क्योंकि जब क्योंकि इसी चीश से खुशी होती है कि हमारे इतने व्यूज आ रहे हैं इतने लाइक आ रहे हैं लाइक तो बह मैं यही पर end करूँगी I hope वीडियो आपको पसंद आया होगा और पसंद आया हो तो like करें, share करें और subscribe करें